कभी कभी जंगल में चीजें योजनाव के अनुसार नहीं होती। सबसे खुंखार शिकारी भी रात के खाने के मेनू में खुद शामिल हो सकते हैं। हम बात कर रहे हैं लकडबगों द्वारा घेर लिए जाने वाले शेरों की, बाजों द्वारा पकर लिए गई साम्पों की और जगुआर को मात देने वाले मकड़ी बंदरों की, कुछ महा कावे प्रक्रिटी चकड़ों और आश्चर जनक वापसी के लिए तयार हो जाईए, क्योंकि हम उन्षणों की गिनती कर रहे हैं, जब शिकारी शिकार बन जाता है, कमर कसलें क्योंकि चीज़े जंगली होने वाली हैं। जंगली सुअर बास्तों में परिबार के पालतु जानवर नहीं है, लेकिन इस सादमी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वे इस सुअर को पकड़ लेता है, और उसे आसानी से एक तरफ पलट देता है, जैसे कि ये एक सुअर का बच्चा है, इस तथे के अलावा कि वे आकरामक होते हैं, जबकि सुअर ऐसी बीमारियों को ले जाते हैं, जो हो सकती हैं तपेदिक हर्पिट डाइटेसी और इंप्वे जाय जैसे मनुष्यों में संचारित है, इस क्लिप में एक तेंदुआ किसी विशिष्ट मेशन पर नहीं, बलकी लंबी खास के बीच से गुजरता है, अचानक एक चौन का देने वाली चीक हवा में गुंचती है, जैसे एक जंगली बिल्ली बाहर आती है लगभग पैरों के नीचे, तेंदुआ कुछ देड के लिए आश्चर चकित होकर देजी से प्रतिक्रिया करता है और पीचा करता है, छोटी बिल्ली अपने जीवन के लिए दोड़ती है, लेकिन तेंदुआ की ताकत और गती बेजोड है, संगर्ष, शीक्र ही समाप्त हो जाता है, जंगली बिल्ली शिकारी के जबडे में फस जाती है, इस क्लिप में अंधेरे की आड में एक तेंदुआग हाथ लगाए बैठा है, एक अस्वाय जंगली बिल्ली गुप्त खत्रे से अनजान होकर बहुत करीब भटकती है, शिकार का संकीत है, तेंदुआ, शंड, भर के लिए भमित होकर उच सुता से अपने शिकार को सूमते वे एक कदम पीछे हर जाता है, शायद उसके मन में संदेह की किरण कॉंदती है, क्या यह गलत लक्ष हो सकता है, एक पल के अनिरणे के बाद, तेंदुआ एक चौन आने वाला एक मोड है, नमबर 3, शेर भरसेज भैस, इस क्लिप में दक्षिन अफरिका के ख्लूगर नाशनल पार्क में, एक अकेली केप में 100 और शेरों के एक समोह के बीच एक नाट की मुठ भेड हुई, जबकि केप पांसे अपने दुर्जय आकार और ताकत के लिए जाने चाते है शेरों के साथ मुठ भेड हमेशा खत्रे से भरी होती है, इस क्लिप में दो युवा शेरों ने भैस का पीछा करने का प्रयास किया, जिनमें से एक ने उसकी पीट पर चलांग लगा दी, भैस ने हालाकि आश्चल अचकित होकर, जम कर मुकाब्ला किया और शेर को दूर प् जब एक अन्यभैस, शायद सहज ग्यान या वफादारी से प्रेरित होकर, शेर पर हमला कर दिया, उसके शक्ति शाली सींगो ने एक शेर को मारा, जिससे वे इह हवा में उचा उड़ गया, इस क्लिप में क्रूर प्रभाव के बाब जूद, शेर लचिला बना रहा, जब भ पालिया, हाला कि परिणाम का ठोर लग सकते हैं, लेकिन ये याद रतना महत्पून है कि ये मुढभेर प्राकृतिक दुनिया के भी तर सामने आई, जहां पारिस्थितिक संतुलन बनाय रखने के लिए, शिकारी शिकार संबंध महत्पून है इस क्लिप में घटनाओ के एक नाट के अमोर में, एक वाइल्ड अबीस्थ का शिकार करने वाली दो शेर्नियों को अप्रत्याशित प्रतिरोद का सामना करना पढ़ा, वाइल्ड अबीस्थ ने उनके हमलेक के आगे चुपने की बजाय, एक शेर्नी के पैर को अपनी सिंग से फंसा कर जवाबी कारवाही की, फसी हुई शेर्नी संखर्ष करती रही, जबकि दूसरी शेर्नी ने काटने से जंगली जानवर को वश्मे करने का प्रयास किया, लेकिन वाइल्ड अबीस्थ ने भरोसा नहीं किया, उसने फसी हुई शेर्नी पर बार बार अपने सिंगों से प्रहार किया, जिसे वह जमीन पर गिरने को मजबूर हो गई, सहसी होकर, वाइल्ड अबीस्ट ने अपना ध्यान दूसरी शेरनी की ओर लगाया, और स्लिंग नीचे करके हमला करने लगा, रक्षा की तीवरता से आश्चरय चकित दोनों शेरनिया पीछे हेटने को मजबू इस क्लिप में संखर्ष की तीवरता को दर्शाता है, जो शुरू में एक सामान धिर शेर के शिकार के रूप में दिखाई देता है, वह वाइल्ड अबीस्ट द्वारा जीवित रहने की हताश लड़ाई में बदल गया, संख्या में कम होने के पावजुद, वाइल्ड अब नहीं है कि क्या वेह शेरनी के निर्थारिक पीछा से बच सकता है, प्रतीत होने वाली दुर्गम बाधाओं के खिलाव, इसका बहादुर रिपून, रुख वृत्ति की शक्ति और जीवित रहने के इच्छा का एक प्रमान है इस क्लिप में एक भुखा तेंदुआ जिसकी नजर तेज और शिकारी है, एक बॉर्थोग से चिपक जाता है, वह बिजली की तेजी से घात लगा कर हमला करता है वर्थोग रक्षाहीन होने से बहुत दूर आश्चर जनब फ्रूरता के साथ लड़ता है, प्रारम भी मुढभेड से बजने में काम्याब होता है, बिना किसी डर के तेंदुआ अपने शक्ति शाली जबड़ों को चटकाते हुए, पीछा करता है, ये एक बार फिर वर्थ मजबूर हो जाता है, इस क्लिप में हताशा से प्रेरित होकर वर्थोग एक पानी के गर्थी में शरण लेता है, लेकिन राहातल कालिक है, एक छिपा हुआ मगर मच्छो भरता है, जो वर्थोग को वापस जमीन पर आने के लिए मजबूर कर देता है, तेंदुआ अभी भी द्रण है, अपने अवसर का लाभू उठाता है, इस क्लिप में एक नवजात, वर्थोग को पहले से ही अपने जबडों में सुरक्षित रखते हुए, वाव तेजी से भाग जाता है, लेकिन मा के प्यार की कोई सीमा नहीं होती, वाव तेंदुआ परविश्वसनी ताकत से हमला करती है, और अपने बच्चे को वापस पाने की बेताब कोशिश में उसी हवा में उच्छाल देती है, हाला कि तेंदुआ अपनी उलेखनी ताकत का प्रदर्शन करता है, प्रभाव के बावजूद वह शिशुवर्थोग से चिपक जाता है, और तेजी से पेड़ पर चड़ जाता है, जिससे मा निराश हो जाती है, ये कहानी एक मा की अंतर गयान की अविश्वस नीर शक्ती शिकारी और शिकार दोनों के द्रसंकल्प पर प्रकाश डालती है, ये जंगल में निहित खत्रों की याद दिलाने का भी काम करता है, जां हर मुठ भीर जीवित रह अचे टॉपिक लेकर फिर से जरूर मिलेंगी दोस्तों, तब तक के लिए आप चासे और सही सलामत से रहे, ठ्यांक यू